हेलो दोस्तों, सभी को मेरा नमस्कार। अब हम करने जा रहे हैं मैथ का पार्ट नंबर फोर, जिस पे हम प्रीवियस ईयर कर रहे थे 8th class का। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने ट्वेंटी क्वेश्चन कर लिए थे, ट्वेंटी वन क्वेश्चन पे आ गए थे। तो ट्वेंटी वन क्वेश्चन की बात क्या बोल रहे हैं, ट्वेंटी वन क्वेश्चन कह रहा है state the name of regular polygon of eight side. कह रहा उस पॉलीगन का नाम बताओ जिसका आठ साइड होती हों, मतलब आठ भुजाएँ होती हों। तो हमारा कौन सा पॉलीगन होता है, ऑक्टागन होता है। इस चीज़ का ध्यान रखना। तो हमारा यहाँ पे क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the sum of measures of angles of convex quadrilateral. ठीक है, सम ऑफ एंगल्स बताना है किसका, कन्वेक्स क्वाड्रिलेटरल का क्या होता है। तो मैं आपको ना एक फिगर दिखाता हूँ, इसका ये फिगर है, ये होता कुछ नहीं है, दो ट्राइंगल का आ, सेम, दो ट्राइंगल होती है जो सेम एक जैसे होती हैं। तो वो दिखाता हूँ मैं आपको डायग्राम। ये देखिए डायग्राम, जैसे ये डायग्राम आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे ट्राइंगल एक है ए सी डी और एक ट्राइंगल है ए बी सी। तो ट्राइंगल ए सी डी और ट्राइंगल ए बी सी, तो हमें पता है ट्राइंगल का मान कितना होता है, ट्राइंगल, एक ट्राइंगल का मान होता है हमारा वन एट्टी डिग्री, तीनों साइड मतलब तीन एंगल का मान जो होता है वन एट्टी डिग्री। और हमारे पास ट्राइंगल कितने, दो ट्राइंगल हैं, तो हमें हमारे पास दो ट्राइंगल का मान कितना हो जाएगा, दो ट्राइंगल का मान आ जाएगा हमारे पास वन एट्टी डिग्री प्लस में वन एट्टी डिग्री। ठीक है जी, कितना आ जाएगा वन एट्टी डिग्री प्लस में हमारे पास कितना आ जाएगा वन एट्टी डिग्री। बात करें तो देखो वन एट्टी डिग्री प्लस में वन एट्टी डिग्री, ये हमारे पास कितना आ गया थ्री सिक्सटी डिग्री। यहाँ पे हमारे पास दो ट्राइंगल हैं, देखो मैं आपको समझा भी देता हूँ ये कैसे हुआ। अगर मैं सम ऑफ करता हूँ ट्राइंगल का, देखना एक मिनट, अगर ये फिगर आपने दिया देख लिया होगा ना, ए बी सी और डी, ठीक है, ये है ए ट्राइंगल पे है, मतलब ए के पास है एक और छः एंगल है, वन और सिक्स, बी पे है फाइव है फाइव और सी पे है तीन और थ्री और फोर एंगल्स, डी पे है टू। तो चलिए मैं चलिए मैं आपको इसको सॉल्यूशन करके दिखा देता हूँ क्या सिस्टम है इसका, कैसे है, दो ट्राइंगल आपस में पैरेलल हैं कि नहीं है। देखिए ये ट्राइंगल है मेरे पास, ट्राइंगल नंबर देख देखिए मैं इसको सोल्व करना सिखाता हूँ आपको। तो ये देखिए जैसे मेरे पास एंगल ए था ना, एंगल एंगल ए प्लस में एंगल बी आ जाएगा, प्लस एंगल सी आ जाएगा, प्लस एंगल डी आ जाएगा। ठीक है, अब एंगल एंगल ए पे हमारे कितना था, एक था, एंगल ए और छः था, ठीक है ना। एंगल एक पे हमारा कितना था, दोबारा लिख देता हूँ मैं, देखना, एंगल एक पे वन था, ए पे, और देखो एंगल एक पे तो हमारा क्या था, एक और छः था ना, तो ये हमने लिख लिया। अब प्लस में बी पे हमारा कितना था, पाँच और चार, ठीक है। सी पे मेरा कितना था, प्लस का सी का, ये यहाँ लिख देता हूँ, प्लस सी, सी पे कितना था मेरा तीन, ठीक है ना, सी पे हमारा क्या था तीन, ठीक है ना। बी पे हमारा था पाँच, इस चीज़ का ध्यान रखना। सी पे हमारा था तीन और चार, ये लिख दिया हमने। उसके बाद देखो ध्यान से, प्लस में फिर क्या आ जाएगा, डी पे हमारा एंगल कितना है टू, ठीक है, ये चीज़ समझ में आई। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, एंगल वन प्लस में टू प्लस में थ्री, ये कॉमन लिया, प्लस में एंगल फोर प्लस में फाइव प्लस में सिक्स, ये एंगल कॉमन आ गया। तो हमें पता देखो एंगल वन टू थ्री मतलब एक एंगल में तीन कोण होते हैं हमारे पास, तीन, जैसे ए सी, एक एंगल में वन टू थ्री होता है ना, तीन एंगल बनते हैं, और एक एंगल हमारा साठ डिग्री का होता है, तो तीनों एंगल मेरा कितने का होगा, वन एट्टी डिग्री का। मतलब देखो ये वन एट्टी डिग्री आ गया, प्लस में ये वाला एंगल वन एट्टी डिग्री आ गया, तो इसका सम करेंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री सिक्सटी डिग्री, ठीक है, आपको समझ में आएगा। तो ट्वेंटी टू का क्वेश्चन नंबर का आंसर क्या है, थ्री सिक्सटी डिग्री। तो हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। How many sides are there in rectangle, rectangle में कितनी साइड्स होती हैं, ठीक है, ये बताना है। तो रेक्टेंगल में हमें पता कितनी साइड्स होती हैं, रेक्टेंगल में हमारी कितनी होती है, फोर साइड्स, ठीक है। तो ये कह रहा आ, हाँ, how many sides are there in rectangle, हाँ रेक्टेंगल में हमारी कितनी साइड्स होती हैं, हमारी फोर साइड होती हैं। तो ट्वेंटी थ्री का हमारा क्या आ जाएगा, ट्वेंटी थ्री का हमारा आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा। ये सिंपल था, ठीक है ना। जैसे ये ट्रायंगल होता है ना, देखो मैं बना के दिखा देता हूँ, ये रहा रेक्टेंगल है, ट्रायंगल सॉरी रेक्टेंगल, ये रहा रेक्टेंगल, ठीक है ना। अब रेक्टेंगल में ध्यान से देखो, रेक्टेंगल में कितने साइडें हैं, फोर साइड्स है। देखो एक साइड तो ये रही है, एक साइड ये रही, एक साइड ये रही और एक नीचे, तो मतलब फोर साइड है। तो इसका आंसर क्या आ गया, फोर। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। How many vertices are present in heptagon, heptagon में देखो पूछ रहा है कितनी वर्टिसेस प्रेजेंट होती हैं, तो हेप्टागन में होती है हमारी सात, ठीक है ना, इस चीज़ का ध्यान रखना। हेप्टागन में हमारी कितनी साइडें होती हैं, सात होती हैं, तो ऑप्शन नंबर सी आ गया। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। स्टूडेंट ऑफ अ क्लास, देखो student of a class voted for their favourite colour and a pie chart was prepared based on the data collected. हमारे पास एक डाटा दिया हुआ है, ठीक है, उसके बाद इस डाटा को कलेक्ट करके हमने क्या बनाना है, आ, मतलब इस डाटा में अलग अलग कलर गिवन है, जैसे रेड गिवन है, ग्रीन, येलो और अदर्स गिवन है छः परसेंट, ब्लू गिवन है ट्वेंटी फाइव परसेंट। देखो आगे क्वेश्चन में क्या है, Prepared based on the data collected, ठीक है। अब देखो इसके अंदर क्या बोल रहे हैं, देखो ट्वेंटी फाइव में देखो एक कह रहा if four hundred student are voted in all, मतलब टोटल फोर हंड्रेड स्टूडेंट है, then how many did vote other colours for their favourite. कह रहा अदर कलर वालों को कितने, कितना मिलेगा, ठीक है। तो अदर कलर वाले हमारे पास कितने, छः परसेंट। अगर हम छः परसेंट का क्या निकाल लेंगे, फोर हंड्रेड स्टूडेंट हैं, इनका छः परसेंट का हम क्या निकाल लेंगे, छः percent of four hundred student का। अगर हम निकालते हैं छः percent of four hundred student का, तो ये मेरे पास कितना आने वाला है, ये मेरे पास आने वाला है, देखना ध्यान से, देखो छः percent of four hundred student का, तो सिक्स इंटू क्या आ जाएगा, क्या हो जाएगा फोर हंड्रेड, और देखो परसेंट हटाएंगे तो हंड्रेड आ जाएगा। यहाँ से देखो ये देखो दो जीरो कट गई, मेरे पास कितना बच गया सिक्स इंटू फोर, तो इसका मतलब कितना आ गया ट्वेंटी फोर, समझ में आया। तो इसका आंसर कितना आ गया हमारे पास ट्वेंटी फोर, ठीक है। कि तो twenty four number of votes in favour of other, twenty four votes ऐसे पड़ेंगे जो किसी और दूसरे के फेवर में पड़ेंगे। बढ़ते देखो इसका इसका हमारा ऑप्शन नंबर क्या आ गया था ट्वेंटी फोर ए, ठीक है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखना, ऑब्जर्व the histogram. Histogram दे रखा है इन अ गिवन अब, देखो ये ऊपर हिस्टोग्राम दे रखा है, जूम करके दिखा देता हूँ, ये रहा। The number of girls having height of 145 centimetre and above, कह रहा है 145 सेंटीमीटर और उससे अब, मतलब 145 तो लेना ही लेना है, उससे अब अब जो जितने भी होंगे वो हमें बताना है और कितने नंबर ऑफ गर्ल्स हैं जिनकी हाइट 145 से ज़्यादा है, ठीक है। अब ध्यान से देखना इस, इस वाले हिस्टोग्राम में, इस वाले हिस्टोग्राम में ध्यान से क्लियर देखना, आपको तब समझ में आएगा। देखो इसके अंदर अगर हम बात करें, देखो क्या चीज़ गिवन है, ये यहाँ पे हमारा रहा, देखो 145, देखो ये रहा, ये हमारा 145 है, 5 4, देखो उसके बाद क्या है 5 4 के बाद क्या है हमारे पास 5 4, उसके बाद देखो टोटल अगर हम बात करें नंबर ऑफ गर्ल्स, ये हमारे पास कितने आ जाएंगे, ये आ, हमें देखना 10 हो जाएंगे। देखो 10 कैसे होंगे मैं आपको बता दूं, 145 ये रहा, देखो 145 वाला ये रहा, उसके बाद देखो एक 145 के बाद 150 आ जाएगा, एक 160 आ जाएगा ना। देखो 145 से अब अब यही होंगे 50, 150 और 160। इसके सामने देखना कितना है, इसके सामने हमारे पास देखना एक 145 के सामने कितना है 5, प्लस में देखो इसके नीचे वाला जो 150 का है वो कितना है 4, ठीक है, ये है 4, प्लस में देखना ये कितना है 1, वन है ना, तो ये टोटल करके सम कितना आ जाएगा टेन। तो ठीक है, इसका क्या आ जाएगा हमारा टेन आंसर आ जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगा सी। इस चीज़ का ध्यान रखना। तो हमारे पास ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा सी। ये आपको समझ में आया। देखो बताना क्या था, 145 सेंटीमीटर हाइट से अब अब कितनी लड़कियां हैं, तो देखो 145 से शुरू करना, उसके सामने देखना नंबर, नंबर ऑफ गर्ल्स दे रखा, 145 के सामने 5 है और उसके बाद 150 आएगा, 150 के बाद क्या आ जाएगा हमारा, ये आ जाएगा, अ, 150 के बाद देखना हमारा क्या आ जाएगा थ्री, नहीं थ्री नहीं फोर आ जाएगा सॉरी। उसके बाद देखो ये लास्ट वाला 160 है, इसके नीचे क्या आ जाएगा 1, तो हमारा टोटल क्या आ जाएगा 10। ठीक है ना, इस चीज़ का ध्यान रखना। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 27, the following pie chart represent the distribution of proteins in a parts of human body. अलग अलग बॉडी के मतलब, अ, ह्यूमन बॉडी का जो प्रोटीन्स के बारे में बताया हुआ, जे-, जैसे एक मसल्स का है, एक स्किन का है, अ, एक बोन्स मतलब हड्डियों का है, उसके बाद क्या है हमारा hormones, enzymes and other protein. तो ये हमारे से पूछ क्या रहा देखना, what is the central angle of the sector in the above pie chart. Central angle बताना है, represent skin and bone, skin and bones together. ठीक है, स्किन और बोन्स टुगेदर बताना है, जो स्किन भी हो और बोन्स भी हो। देखो स्किन में हमारे पास के-, कितने हैं वन बाय टेन और बोन्स में कितने हमारे पास वन बाय सिक्स। अगर इनका एलसीएम निकालेंगे कितना आ जाएगा हमारे पास, देखो इन दोनों को जोड़ना पड़ेगा ना पहले, तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास देखना वन बाय, देखो यहाँ वन बाय, अ, थ्री ले लेता हूँ ना, वन बाय नहीं स्किन और बोन का पूछ रहा है ना, तो मसल्स का नहीं लेना ना, तो स्किन और बोन का क्या आ जाएगा वन बाय, देखना वन बाय टेन प्लस में क्या आ गया हमारे पास वन बाय सिक्स। जब आप इसका एलसीएम निकालेंगे तो कितना आ जाएगा थ्री प्लस में फाइव अपॉन में एलसीएम छः टेन और सिक्स का कितना हो जाएगा थर्टी। इसको सोल्व करेंगे मेरे पास कितना आ जाएगा सोल्व करके, सॉरी आठ बटे आठ बटे में तीस। ठीक है, ये एलसीएम आ गया किनका, टोटल आ गया मतलब हमारे पास किसका, एक इसका स्किन का और बोन्स का। ठीक है, ये टोटल हमने निकाल लिया। अब टोटल निकालने के बाद ये पूछ रहा है क्या निकालना है हमें, अब इसका हमें निकालना है, अब इसका हमें फाइंड आउट करना है क्या चीज़, सेक्टर निकालना है। सेक्टर निकालने के लिए क्या होता है, ये सम ऑफ एट आया था, एट अपॉन में थ्री सिक्सटी, अ, नहीं एट अपॉन में थर्टी सिक्स, एट अपॉन में थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स नहीं है, एक मिनट देखो क्या चीज़ आया था हमारे, हमारे पास यहाँ एट अपॉन में थर्टी आया था ये। उसके बाद सेक्टर निकालना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, 360 डिग्री से गुणा करना पड़ेगा। तो ये हमारा काट के कितना आ जाएगा, देखो ये जीरो से ये जीरो कट गया, थ्री से थ्री और ये ट्वेल्व पे चला जाएगा, तो ट्वेल्व एट जा कितना होता है, नाइन, नाइन्टी सिक्स डिग्री, ठीक है, नाइन्टी सिक्स डिग्री हमारा यहाँ पे निकल के आ जाएगा। इसका मतलब हमारा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना। इस चीज़ का ध्यान रखना। देखो ये सिंपल था, कुछ नहीं था। पाई चार्ट निकालने के लिए देखो पाई क्या होता है, सर्कुलर में होता है ना, पाई हमारा क्या होता है, सर, सर्कल फॉर्म में, तो हमारा सर्कल में होगा तो क्या होगा, सर्कल हमारा सर्कल हमारा कितना होगा, तो सर्कल हमारा कितना होता है, देखो टोटल सर्कल हमारा 360 डिग्री का होता है, इसी करके हमने 360 से मल्टीप्लाई करा उनका टोटल सम लेके। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, how many girls have a height of 145 centimetre and more, ठीक है, ये बताना है। तो ये हमारी कितनी ऐसी लड़कियाँ जिनकी हाइट जो है 145 सेंटीमीटर है या तो उससे हमारे पास कितना है, ज़्यादा है, ठीक है ना, इस चीज़ का ध्यान रखना। तो ऐसी कितनी लड़कियाँ हैं बताना। देखो अब मैं थोड़ा ये जूम करता हूँ, इसको देखना पड़ेगा सही से। देखो ये जूम कर दिया मैंने, देखना यहीं से आइडिया लग जाएगा आपको। तो ये देखना, एक मिनट, ये थोड़ा मैं जूम करता हूँ इसको, ये रहा, ठीक है। ये देखो कह रहा 145 सेंटीमीटर होनी चाहिए या उससे ज़्यादा होनी चाहिए, कितनी ऐसी लड़कियां हैं, ठीक है, ये बताना। 145 सेंटीमीटर वाली, 145, देखो ध्यान से, चार ऐसे लड़कियां होंगी जिनकी 145। एक तो देखो ये आपको सामने दिखा, दिखाई दे रहा होगा, एक मिनट, एक तो ये वाली लाइन, एक ये वाली लाइन, ठीक है, एक ये वाली लाइन, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन है, उसके बाद ये वाली लाइन है, उसके बाद ये लाइन है। ये ऐसे चार हैं, चार लड़ चार लड़कियां होंगी जिनकी हाइट क्या है, 145 से ज़्यादा है, ठीक है ना। तो हमारा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर हमारा क्या आ जाएगा, चार, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, चार आ जाएगा, ठीक है। आपको समझ में आया। अब आगे हम बढ़ते हैं हम अगले पे। देखो अगला क्या है, अगला हमारे पास क्वेश्चन है, a coin is tossed two times, the number of possible outcomes. देखो कोई कॉइन है, कॉइन है, उसको दो दो बारी क्या करा गया, टॉस किया गया, मतलब उछाला गया कॉइन को, तो उसके क्या आउटकम्स हैं जो निकल के आ सकते हैं। देखो मैं बताता हूँ आपको, समझाता हूँ इसका क्या होगा, देख, देखना ध्यान से। अगर मेरे पास कॉइन्स हैं तो देखो अगर कॉइन्स को मैं मान लो टॉस करूँगा, ठीक है, तो एक बारी मान लो हेड आ सकता है, ठीक है, हेड हेड आ सकता है। अगर दोबारा टॉस करो तो हेड या टेल आने के चांसेस हैं, ठीक है। और तीसरी बार टो, टॉस करो टेल आ, टेल आ सकता है या हेड आ सकता है। और चौथी बार अगर टॉस करेंगे तो ये क्या आएगा, टेल या टेल आ सकता है। तो हमारे पास टोटल फोर केस बनते हैं, ठीक है ना, फोर केस बनेंगे अगर हम एक कॉइन को टॉस करेंगे टू टाइम्स। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा, मतलब हेड हेड आ सकता है या हेड टेल आ सकता है या टेल हेड आ सकता है या टेल टेल आएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा हमारे पास, ऑप्शन नंबर हमारे पास हो जाएगा बी, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर हमारे पास क्या हो गया, बी।
बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन हमारे पास, in a frequency distribution with classes zero से दस, टेन से twenty etcetera, the size of the class interval is ten, ठीक है ना। साइज ऑफ क्लास की जो, जो दे रखी है इंटरवल वो क्या है, टोटल दस है, ठीक है। तो the lower limit of the fourth class, तो कह रहा है लोअर लिमिट क्या होगी फोर्थ क्लास की, इस चीज़ का ध्यान देना। देखो लोअर लिमिट क्या होती है, लो, लोअर लिमिट क्या होगी क्लास की, अगर हम बात करें तो देखो अगर गिवन क्लासेस है हमारे पास, देखो जीरो से दस है और दस से बीस है, अगर क्लास ऑफ गिवन क्लासेस है दस तो नेक्स्ट क्लासेस क्या होंगी बीस से तीस, ठीक है ना। इस चीज़ अगर दस से बीस है तो नेक्स्ट क्लासेस क्या होंगी हमारे पास बीस से तीस, और उसके बाद अगली क्लासेस कौन सी होंगी तीस से चालीस, and the fourth class is क्या होगी तीस से चालीस, समझ गए ना, समझ गए ना बात। एक मान लो अगर जीरो से दस है तो अगला दस से बीस है, फिर अगला तीसरा जो होगा तीस से चालीस होगा। देखो सिंपल है, पहला देखो जीरो से, देखो ध्यान से, पहला क्या है जीरो से दस है, दूसरा क्या होगा दस से बीस होगा, तीसरा क्या होगा तीस से नहीं सॉरी बीस से तीस होगा, ठीक है। चौथा क्या होगा हमारे पास तीस से चालीस होगा। इस, इस बात को समझ गए ना, फोर्थ, फोर्थ टाइम्स क्या होगा तीस से चालीस हो जाएगा, इस चीज़ का ध्यान रखना। अब तीस से चालीस हो गया हमारे पास, तो कह रहा lower limit of the fourth classes. अगर लोअर लिमिट की बात करें, देखो लोअर लिमिट क्या होती है हमारे पास पहले वाला, ऐसा नहीं बाद वाला नहीं, इस चीज़ का ध्यान रखना, पहले वाला। तो ये हमारी क्या है लोअर लिमिट है, इस चीज़ ये हमारी क्या है लोअर लिमिट, मतलब लोअर लिमिट क्या है पहले वाली होती है। लोअर लिमिट क्या है हमारे पास यहाँ पे थर्टी आ जाएगा, समझ में आई बात। तो हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगा सी।